दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम शिवम चतुर्वेदी और आप सब लोग देख रहे हैं Hind Voice चैनल। दोस्तों अब कश्मीर की एक अलग नई कहानी रची जाएगी और वो कहानी किस तरह से रची जाएगी अब आप सब लोग को मैं आज उसे समझाऊंगा विस्तार रूप से। पिछले एक सालों में दोस्तों आप लोग कश्मीर के कई सारे रंग देखे होंगे। सबसे पहला ये कि वहाँ से आर्टिकल 370 और आर्टिकल 35 ए हटाया गया और उसके बाद जो कश्मीर के हालात बने वो सब आप सब लोग देखे होंगे। और लगभग एक साल से भी ज़्यादा का वहाँ फुल लॉकडाउन, किसी को भी बाहर निकलने की इजाज़त ना होना और इंटरनेट की सुविधा मुहैया ना होना, ये सारी चीज़ें वहाँ पे हुई। वहाँ के सभी बड़े नेताओं को नज़रबंद कर देना, उनको एक तरीके से एक तरीके से कैद कर देना, ये सारी चीज़ें आप लोग को देखने के मिल-, लिए मिली। लेकिन अब एक नई कहानी कश्मीर की शुरू होने जा रही है जिसमें कश्मीर को सेल पे लगाया गया है। <clears throat> जी हाँ दोस्तों, अगर सीधा-सीधा मैं यही कहूँ तो यही मतलब इस चीज़ का निकल के आया, आएगा कि कश्मीर को सेल पे लगाया गया है सरकार द्वारा। मंडे को एक गजट पास किया गया जिसमें ये कहा गया कि कश्मीर को, कश्मीर में ज़मीन अब कोई भी नॉन kashmiri आदमी खरीद सकता है अगर वो एग्रीकल्चर ज़मीन नहीं है तो। <clears throat> तो ये गजट पास होते ही बहुत सारी बयानबाजियां शुरू हो गई। कश्मीर के जितने भी बड़े-बड़े नेता थे सब ने इसके खिलाफ बयान दिया और पुरजोर तरीके से इस, इसके विरोध करने की कोशिश की, क्योंकि वो कोशिश ही कर सकते हैं, ये चीज़ आप समझ लीजिए। लेकिन इसी बीच जो कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं manoj sinha, उनका जो बयान आया उसको आप समझिए। उनका जो बयान था थोड़ा सांत्वनापूर्ण था कश्मीरियों के लिए। उनसे ये कहा गया कि आप इस बयान को दीजिए और वहाँ के लोगों को एक तरह से सांत्वना दीजिए, जिसके तहत वहाँ की आम जनता जो है वो शायद मुमकिन है कि एक, एक झलावे में आ जाए कि वहाँ के जो आम निवासी लोग हैं उनकी ज़मीन नहीं जाएगी। लेकिन इसका सीधा-सीधा मतलब क्या है आप इसको समझ लीजिए। वहाँ पे ज़मीन जो है कॉमर्शियल और इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए बेची जाएंगी, जिसको कोई भी आदमी खरीद सकता है, चाहे वो kashmiri है या फिर नॉन kashmiri है, हर कोई उस ज़मीन को खरीद सकता है। तो क्या जो कश्मीर की सुंदरता की बात की जाती है, जिस ग्लोरी की बात की जाती है कश्मीर के अंदर, वो ग्लोरी वहाँ पे इंडस्ट्रियलाइजेशन होने के बाद भी मौजूद रहेगा कि नहीं, ये सबसे बड़ा सवाल है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ बात की जाती है रोज़गार की, <clears throat> कि कश्मीर के जो युवा हैं उनको रोज़गार के अवसर प्रदान नहीं किए जा रहे हैं। इसके पीछे एक हवाला दिया जाता है कि वहाँ पे इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं है, इंडस्ट्रीज नहीं है, इस वजह से वहाँ के जो युवा हैं उनको रोज़गार नहीं मिल पा रहा है। आप चीज़ों के समझिए, जो कश्मीर का मूल बिजनेस है, वहाँ की कारपेट, वहाँ की, ए, कढ़ाई और वहाँ के जो कश्मीर के केसर पाए जाते हैं, कश्मीर में टूरिज़्म का एक बहुत बड़ा हब है, वहाँ के जो युवा हैं उनका सोर्स ऑफ इनकम वो होता है। वो लोग उसी दरमियान उसी के अंदर कुछ अपना रोज़गार के अवसर तलाश लग रहे थे, लेकिन उनसे दरमियान कर दिया गया, हटा दी गई चीज़ें।
चाहे मैं बात करूं दोस्तों डल झील की, जो एक कश्मीर की सबसे बड़ी सुंदरता की एक जीती जागती सबूत मानी जाती है, और चाहे मैं बात करूं और बहुत सारे कश्मीर की घाटियों की, वादियों की, जहां पे पर्यटन दुनिया भर से घूमने के लिए आते हैं और उसी के ज़रिए वहाँ के निवासियों की आमदनी होती है। पहली चीज़ दोस्तों। दूसरी जो कश्मीर की और खूबसूरती है, कश्मीर के जो कढ़ाइयाँ होती हैं, कारपेट होती हैं, उन सब चीज़ों का भी काम बिल्कुल ठप चल रहा है, बिल्कुल बंद कर दिया गया है। तो जो कश्मीर के मूल व्यापार हैं उन पर चोट पहुंचा के वहां पे इंडस्ट्रियलाइजेशन करना, ये कितनी बड़ी समझदारी की बात है, इसको आप थोड़ा सा समझिए। क्योंकि जो कश्मीर की मूल समस्या है वो कश्मीर के जो लोग हैं उनको बिना हित में लिए सॉल्व नहीं हो सकती, उसका समाधान नहीं निकाला जा सकता। और उसका समाधान तभी निकलेगा जब जब कश्मीर के जो वहाँ के स्थानीय व्यापार हैं वो फलेंगे फूलेंगे, तभी वहाँ का समाधान निकल सकता है। क्योंकि kashmiri लोग बिल्कुल इंडस्ट्रियलाइजेशन से परहेज करते हैं। उन लोग का भी यही मानना है कि अगर इंडस्ट्रियलाइजेशन कश्मीर के अंदर हुआ तो जो ग्लोरी है कश्मीर की वो समाप्त हो जाएगी, जो खूबसूरती है कश्मीर की वो कहीं ना कहीं समाप्त हो जाएगी, और ये बहुत बड़ा खतरा है दोस्तों। आप सब लोग को पता होगा कि पहाड़ी इलाकों में क्या होता है, कैसी सुंदरता होती है, कैसी भव्यता होती है। वहाँ पे पोल्यूशन का एक अगर दौर शुरू हुआ तो जाहिर सी बात है वहाँ की ग्लोरी समाप्त हो सकती है। तो इसका सबसे सटीक और सबसे सही रास्ता यही है कि जो कश्मीर के स्थानीय व्यापार हैं उनको बढ़ाया जाए, उनकी पूर्ति की जाए और उनमें युवाओं को रोज़गार देने का अवसर प्रदान किया जाए। बहुत आसान तरीके से ये सब हो सकता है, लेकिन सरकार ये सब नहीं कर, कर, करेगी, क्योंकि इसमें सरकार का अपना कोई फ़ायदा नहीं है। सरकार ने जो वादा कर रखा है लोगों से और पूरे देश से कि आप सब लोग कश्मीर में ज़मीन खरीद सकते हो, अब कितने लोग खरीदने के लिए ज़मीन आगे आएंगे वो तो देखने वाली बात होगी, और बातें तो पता चली जाएंगी कि कितने bjp के मंत्री, कितने अडानी अंबानी और कितने बाबा लोग वहाँ पे ज़मीन खरीद रहे हैं। वो सारी चीज़ें निकल के सामने आएंगी आएंगी और कौड़ियों के भाव कैसे ज़मीन को बेचा जा रहा है कश्मीर के अंदर, वहाँ के मूल निवासियों से ज़मीन को छीन कर, ये सारी बातें निकल के सामने आएंगी। लेकिन इससे कश्मीर की और kashmiri लोगों का क्या हित है ये समझ लीजिए। इससे उनका कुछ हित होने वाला अभी तक नहीं लग रहा है कि शायद कुछ हित हो। लेकिन जो चीज़ें हैं दोस्तों, मैंने सोचा आप सब लोग के सामने एक स्पष्टीकरण रख दिया जाए। जो मैंने शुरू में बात कहा था कि कश्मीर फॉर सेल, ये umar abdullah का बयान था और उसी के हवाले से मैं आप सब लोग के सामने ये पूरी खबर पढ़ रहा हूँ, इंडियन एक्सप्रेस में छपी हुई खबर है। तो आप समझिए कि कितनी ज़्यादा भावुकता वहाँ के लोगों के अंदर भरी पड़ी है। तो दोस्तों, आपकी राय क्या है कि कश्मीर की जो ज़मीन है उसको बेचा जाना चाहिए कि नहीं बेचा जाना चाहिए इंडस्ट्रियल और कॉमर्शियल पर्पस के लिए, इसको कमेंट बॉक्स में बताएं। साथ ही साथ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों। मिलते हैं इसी तरह किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।